जिस्म से रूह अलग करना बिजनेस है मेरा।
दोस्तों, आपको जिस दिन का इंतजार था वह घड़ी आ गई है। इस शुक्रवार को सिनेमा घरों में kangana ranaut की जबरदस्त एक्शन फिल्म धाकड़ रिलीज हो जाएगी। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आपको कंगना की इस धाकड़ फिल्म में क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, धाकड़ बॉलीवुड की एक आगामी एक्शन फिल्म है जिसका निर्देशन Razneesh Ghai कर रहे हैं। फिल्म में kangana ranaut मुख्य भूमिका में है। फिल्म का निर्माण सोहेल मकाई कर रहे हैं। धाकड़ 20 मई 2022 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। धाकड़ में फिल्म के नाम के ही अनुरूप कंगना एक धाकड़ किरदार में है। द क्वीन ऑफ झांसी और जजमेंटल है जैसी फिल्मों में गजब की एक्टिंग के बाद एक बार फिर कंगना एक नए अवतार में सबको चौंकाने वाली हैं। धाकड़ में कंगना agent agni के रोल में दिखेंगी तो वही ARjun RAMPAL rudraveer के किरदार में नजर आएंगे। इस फिल्म में आपको Action, Thriller और स्टाइल आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि फिल्म में एक्शन सीन के लिए US, Korea, Canada, South Africa दुनिया भर से बड़े एक्शन डायरेक्टर्स को हायर किया था। दोस्तों, फिल्म में अवनी एक बहुत ही प्रशिक्षित और घातक फील्ड एजेंट है जिसे एक अंतर्राष्ट्रीय मानव और हथियारों के तस्कर rudraveer को खत्म करने का मिशन सौंपा गया है जो 10 साल से रडार से दूर है।
एशिया के सबसे बड़े human trafficking सिंडिकेट के अगेंस्ट खड़े हैं हम। सेंट्रल इंडिया के कोल माइनिंग बेल्ट से ऑपरेट कर रही है।
चलाने वालों का नाम।
फिल्म की कहानी एशिया में फैले human trafficking के इर्द-गिर्द घूमती है जिसकी जड़ों तक पहुंचने के लिए kangana ranaut को agent agni के रूप में भेजा जाता है। लेकिन इस मिशन में कुछ ऐसा है जो अग्नि की पर्सनल लाइफ से जुड़ा हुआ है और उसे इस बात की जानकारी मिशन के दौरान नहीं दी जाती है। दोस्तों, धाकड़ फिल्म को लेकर कंगना ने कुछ समय पहले कहा था कि धाकड़ एक एक्शन फिल्म है और यह बहुत बड़ी फिल्म है। हमारे लिए यह एक ऐसी शैली में जाने जैसा है जो हिंदी फिल्मों में अभी तक नहीं है। मैं फिल्म में जासूस का किरदार निभा रही हूँ। दोस्तों, हम आपको बता दें कि सेंसर बोर्ड ने फिल्म को यूए नहीं बल्कि ए सर्टिफिकेट दिया है। इसका मतलब कि धाकड़ को एडल्ट ओनली सर्टिफिकेट मिला है। थिएटर्स पर उनकी फिल्म देखने के लिए केवल 18 साल से ऊपर के लोग जा सकते हैं। इससे नीचे की उम्र की ऑडियंस उनकी फिल्म थिएटर्स में नहीं देख सकते।
दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक फ़िल्म को इसलिए ए सर्टिफिकेट मिला क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एक्शन है और बोर्ड ने फ़िल्म के फ्लो को छेड़ना सही नहीं समझा, इसलिए बिना किसी कट के फ़िल्म पास कर दी। दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी।
Dragonfly, this is ring master. Seagull meeting point की तरफ़ बढ़ रहा है। I want this clean and quick. Time for action.